जब हम रेस्टोरेंट में भिंडी खाते हैं ना, उसका टेस्ट ही बहुत अलग रहता है, बहुत टेस्टी लगती है। आज हम वैसे ही तरीके से घर पे बनाएंगे RESTAURANT STYLE dahi bhindi। इसको बनाना बहुत आसान है और बहुत सिंपल मसालों से बन जाती है और टेस्ट बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला ही आएगा। और उसको जब आप रोटी, पराठा या नान या फिर आप राइस किसी के साथ भी खा सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिए, स्किप करके मत देखिए, क्योंकि बीच-बीच में जो इसमें टिप्स रहेंगे ना वो बहुत काम आएंगे, तभी वो वैसा टेस्ट आएगा। नमस्ते Neelam's Kitchen se मैं नीलम, स्वागत है आपका आपके ही चैनल में। चलिए फिर आज दही भिंडी बनाते हैं। भिंडी दही रेसिपी बनाने के लिए हमने ये आधा किलो भिंडी ली है, जिसको मैंने अच्छे से धुल के पोंछ लिया है और इनको कट कर दिया और टमाटर और इसको सबको कट कर लिया। प्याज को छोटा-छोटा चॉप किया है और टमाटर को रफली कट किया है। थोड़ा सा लहसुन और थोड़ी हरी मिर्च और अदरक लिए। इन सब का हम पेस्ट बनाएंगे। प्याज को भूंजेंगे, उसको पे, उसका पेस्ट नहीं बनाएंगे, इसलिए उसमें मैंने महीन चॉप किया हुआ है। अब देखिए ये हम क्या करेंगे, ये टमाटर जो मैंने दो टमाटर लिए थे उनको रफली कट कर लिया था, उनको डाल देती हूँ। ये थोड़ा सा अदरक और लहसुन की दस के लगभग ये कलियां हैं, इनको डाल दिया और दो तीन मिर्च हरी, इनका पेस्ट बना लेंगे। और ये भिंडी को मैंने कट कर लिया है। मैं इसको ना फ्राई करके बनाऊंगी, आप चाहो तो बिना फ्राई का भी बना सकते हो, वो मैं बताती हूँ कैसे। पहले मैं फ्राई कर लेती हूँ भिंडी को। ये मैंने थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा लिया है, इसी में मैं bhindi fry भी कर लूँगी और इसी में फिर आगे का प्रोसेस रहेगा जो मसाले वाला है वो सब उसी इसी ऑयल में हो जाएगा। ये देखिए मैं भिंडी को डाल देती हूँ, इसको फ्राई करती हूँ। भिंडी को हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा ही रोस्ट करना, हल्का वो तो सत्तर अस्सी परसेंट हमारा पक जाए, उससे ज़्यादा नहीं कि आप बिल्कुल उसको जला लो, क्योंकि बाकी जो रहेगा बाकी हम ग्रेवी के साथ पका देंगे। और इसकी भिंडी बिल्कुल गली हुई नहीं अच्छी लगती है, हल्की सी क्रंची टाइप की रहती है ना, वो भी अच्छी लगती है। ये देखिए हम इसको, और इसको बार बार मत चलाइए, जैसे थोड़ा सा हमने चला दिया फिर उसको थोड़ी देर छोड़ दिए, मैं बीच बीच में चला देती हूँ। ये देखिए हमारी भिंडी पक चुकी है, बस इतना ही हमें इसको नरम करना है। ये पचहत्तर अस्सी परसेंट के लगभग ये पक चुकी है। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ। अब हम क्या करेंगे, इसको सा, सारी भिंडी को आराम से निकाल लेंगे, जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकलता जाएगा इससे, ऐसे करने से। अब क्या है, जो ऑयल बचा था उसी में थोड़ा सा जीरा डाल दिया आधा चम्मच, और थोड़ी सी हींग, हींग ज़रूर डाल दीजिए कि हींग से टेस्ट भी आता है और डाइजेशन में भी बहुत अच्छी रहती है। और ये जो चॉप करके छोटी छोटी प्याज कट करके रखी थी ना, उसको डाल दिया है। इसको भी हमें थोड़ा सा ही भूनना है, जिससे इसकी मिठास वो थोड़ा सा कम हो जाए और इसका कच्चापन। और इसी में हमने जो पेस्ट बनाया था टमाटर मिर्ची अदरक का, वो सब इसमें हमने डाल दिया और इसको भूंजेंगे। इसको थोड़ा थोड़ा सब मैंने भूंज लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसी में मसाला ऐड कर देंगे। जैसे मैंने ढाई चम्मच धनिया पाउडर डाला है, इससे ना टेस्ट बहुत अच्छा आता है। धनिया पाउडर अच्छे से डालिए और फ़ायदा भी बहुत करता है धनिया। और थोड़ा सा ये रेड चिली पाउडर डाल दिया है, लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ी सी हल्दी। हल्दी बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी ही डालनी है क्योंकि उसका कलर नहीं ज़्यादा नहीं है। और इसी के बीच में नमक डाल दिया, जिससे ये टमाटर और सारे मसाले ना एक साथ ही पक जाएंगे, दोनों को साथ में पकाएंगे। और मसाला तो यही है कि जितना अच्छा आपको सब्जी बनानी है, टेस्ट चाहिए, मसाले को आराम से पकाइए उसको।
अच्छे से पकेगा, आप जल्दी में पकाओगे मसाला कच्चा रहेगा और अच्छे से उसका टेस्ट भी नहीं आएगा। तो इन सबको हम आराम से पकाएंगे। तो इसकी क्या है, पहले मीडियम फ्लेम में पकाती हूँ, फिर थोड़ा सा स्लो करके और पकाते रहेंगे। जितना अच्छा मसाला आपका पका हो उतनी अच्छी ग्रेवी होगी। ये तो मैं सारी सब्जियों में बोलती, जैसे हमें कभी-कभी अच्छा टेस्ट उसमें है कि टाइम है, आराम से उसको पकाइए। ये देखिए, ये सब्जी को हम क्या करेंगे, ऐसे बीच-बीच में चलाते जाएंगे मसाले को और हो गया। ये देखिए मसाला में ऑयल छोड़ने लगा है। ये हमारा मसाला ऑलमोस्ट पक चुका है। अब क्या करेंगे हम, इसको बीच बीच में फिर भी चलाएंगे। क्या टमाटर वो अच्छे से हो गया तो टमाटर का पानी भी चला गया है, भुन चुका है ये। तो इसको मसाले को ना आप जल्दी में मत कीजिए। देखिए हम क्या करेंगे, इसको ऐसे बीच बीच में चलाते जाएंगे। देखिए मसाला पहले भी भुन चुका, आप चाहो तो उतने में भी यूज कर सकते, लेकिन और अच्छा टेस्ट रेस्टोरेंट वाला तो यही तरीका है कि उसको बीच बीच में चला के फिर और कर दीजिए। ये मैंने दही लिया है, दही को मैं तब तक फेंट लेती हूँ, मसाला तो पक ही रहा है। अब क्या गैस ऑफ कर दिए, जिससे ये थोड़ा मसाला ठंडा हो जाए। मैं एकदम नहीं डालती हूँ, नहीं तो फिर दही फट जाता है। अगर आप जल्दी जल्दी चला लो तो वैसे भी डाल सकते हैं। दही को फेंट लिए तीन चार, जितना आपको दही डालना है, तीन चार चम्मच, बड़े चम्मच जो होते हैं ना उतना दही मैंने चार चम्मच डाला है इसमें, और ये थोड़ा सा उसको खंगाल के डाल दिया। अब इन सबको हम मिला के आराम से वो करेंगे। अभी गैस हमारी बंद ही है, तेज़ नहीं है, ना जल रही है। इसको आराम से मसाले में दही अच्छे से वो कर देंगे, जिससे क्या होगा ये मसाले में अच्छे से मिल भी जाएगा और ये फटेगा भी नहीं और इसका टेस्ट बहुत नहीं तो किसी किसी का क्या होता है, आप दही भिंडी देखो कि दही अलग दिख रहा है फटा फटा सा, और वो नहीं, आप एक काम कीजिए, गैस बंद करके कीजिए, उससे क्या होगा मसाला भी अच्छे से हो जाएगा और वो हो गया। इसी बीच में थोड़ी सी कस्तूरी मेथी ऐड कर दी है, इसको भी आराम से भून दे दिए। अब अब मैंने गैस इसको अब खोल दी है, ये अभी बिल्कुल लेकिन स्लो है गैस, इसी में आराम से भूंज रही हूँ। देखिए ये देखिए इसमें ये ऑयल छोड़ दिया है, आराम से इसको पका रहे हैं हम, इसको जल्दी नहीं है पकाने की। ये अब इसको चलाते हुए ये मसाला हमारा दही भी अच्छे से पक चु मिल चुका है। इसी में अब हमने गरम मसाला ऐड किया है। गरम मसाला मैंने पहले नहीं ऐड किया था, बाद में ऐड करूँगी, इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। अब देखिए हमने खड़े मसाले तो यूज नहीं किए ना, यही मसाले हमने यूज किया है। अब इसी में हम पानी ऐड करेंगे। पानी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि इसकी ग्रेवी बहुत ज़्यादा वैसी नहीं होती ना पतली, बस मसाले में अच्छे से मिल जाए इतनी हमें चाहिए होती है। और ये जो हमने bhindi fry करके रखी थी वो ऐड कर दी थी। अगर आप भिंडी को फ्राई नहीं करना चाहते तो आप क्या कीजिए, जैसे मैंने वो प्याज डाली थी ना, प्याज के बाद ही, कटी हुई प्याज के बाद तुरंत भिंडी डाल दीजिए, फिर रोस्ट कर लीजिए अच्छे से, फिर उसी में मसाला प्यूरी वगैरह ये सब डाल के वैसे कर सकते हैं। अब इसमें ये ज़रूर डालिए अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर से ना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। एक चम्मच मैंने इसमें अमचूर पाउडर, हम क्या करेंगे इसको थोड़ा सा ढक के पकने देते हैं। इसको तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम में पकने दीजिए। ये देखिए ऑयल आराम से अलग हो गया है और भिंडी मसाले में अच्छे से मिल चुकी है। वो खुशबू तो इसकी बहुत अच्छी आती है। दही डाला तो दही का अरोमा बहुत अच्छा आता है। ये देखिए अब हम निकाल लेते हैं भिंडी को। ये हमारी रेडी है और इसका ना खुशबू तो मैं जब आप बनाओगे तभी बता सकते हो, अभी मुझे तो बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। और इसको आप रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी खाइए। ये तो आप ऐसे है कि आप अगर भूख भी ना लगी हो ना तो इसको एक बाइट भी खाओगे ना तो भूख बढ़ जाएगी। इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। इसको एक बार बना के और मुझे वीडियो में कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपकी रेसिपी ये कैसी बनी। ये देखिए मैं सर्व करके भी निकाल के दिखा रही हूँ। ये थोड़ा सा मैं इसको रोटी के साथ खाऊंगी। इसका टेस्ट बहुत अच्छा है, आप बनाइए। और आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और फैमिली, फ्रेंड और रिलेटिव सबको ज़रूर शेयर करें।